नमस्कार दोस्तों, एग्रीटेक यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम नरमे कपास में होने वाली पैरा विल्ट यानी उखेड़ा रोग की बात करेंगे, जिसे नया सूखा रोग भी कहते हैं। दोस्तों, इस बीमारी का प्रकोप लगातार बढ़ता जा रहा है। यह बीमारी उत्तरी भारत के कपास उगाने वाले सभी क्षेत्रों में देखने को मिल रही है और यह कपास की मुख्य समस्या बनती जा रही है। इसका मुख्य कारण है लंबे समय तक सूखा रहने के बाद सिंचाई कर देना या फिर भारी बरसात का हो जाना। यह बीमारी आमतौर पर रेतीली भूमि में देखने को मिल रही है, लेकिन पानी अधिक समय तक भरा रहने पर चिकनी मिट्टी में भी यह समस्या देखने को मिल रही है। भारी बरसात होने के बाद जब अचानक तेज धूप निकलती है तो यह बीमारी ज़्यादा देखने को मिलती है। इसमें पौधे अचानक मुरझा जाते हैं और तीव्र गति से सूखने लग जाते हैं, लेकिन इसमें जड़ों पर कोई विशेष प्रभाव नहीं पड़ता, जड़ें सामान्य रहती है। यदि यह समस्या तब आती है जब पौधों पर टिंडे लगे हुए हो तो पौधा सूखने के बाद पत्ते झड़ जाते हैं और टिंडे समय से पहले खिल जाते हैं, लेकिन उनका साइज बहुत ही छोटा होता है। दोस्तों, इस रोग में कोई भी रोगाणु शामिल नहीं है। यह बीमारी पौधों को उचित मात्रा में पोषक तत्व उपलब्ध न होने के कारण और जड़ों का रेस्पिरेशन सिस्टम बंद हो जाने के कारण यह समस्या आती है। इसलिए किसी भी फंगीसाइड की स्प्रे इस बीमारी में काम नहीं करती है। दोस्तों, इस बीमारी को कंट्रोल करने के लिए आप लगातार अपने खेत की निगरानी रखें, खासकर बारिश या सिंचाई करने के बाद। बारिश के बाद यदि ज़्यादा पानी खड़ा रहता है तो उसे खेत से बाहर निकाल दें और यदि मुरझाने के लक्षण दिखाई पड़ने लगें तो 48 घंटे के अंदर कोबाल्ट क्लोराइड की 2 ग्राम मात्रा को 200 litre पानी में घोल बनाकर प्रति एकड़ के हिसाब से छिड़काव करें। दोस्तों, इस समस्या के लिए यही उपाय कारगर है। अन्य किसी भी फंगीसाइड की स्प्रे न करें, उनसे यह बीमारी ठीक नहीं होगी। तो दोस्तों, ये थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर कीजिए। ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।